हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं मनीराज पटेल और आप देख रहे हैं Techy Banker Maniraj चैनल को। दोस्तों, आपने इन्वेस्टमेंट्स के बारे में तो बहुत सुना होगा कि हमें यहाँ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, वहाँ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, और जो सबसे कॉमन जो इन्वेस्टमेंट की जगह है वो है बैंक। वहाँ पे हम जाते हैं और हम या तो एफडी करवाते हैं या फिर आरडी करवाते हैं। और एफ और एफडी और आरडी क्या होती है, उसको उसको कैसे उसको कैसे कर सकते हैं, इसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, तो आप मेरे वीडियोज़ में जाके देख सकते हैं। अब दोस्तों बात करें कि इनके अलावा और कौन कौन से ऑप्शन है जिसमें हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, तो आपने शेयर मार्केट सुना होगा। शेयर मार्केट से कुछ लोगों को जो है, कुछ लोग जानते होंगे उसके बारे में, कुछ लोगों को उससे डर लगता है। तो आपने ये जान ये आप जानते होंगे कि शेयर मार्केट में कुछ कंपनियों के कंपनीज़ के शेयर्स खरीदो और जब भी उनके प्राइजेस बढ़ जाएं तो आप उनको बेच दो। तो इस तरीके से आप जो है वहाँ पे मुनाफा कमा सकते हैं। लेकिन शेयर मार्केट से जुड़ा हुआ एक और शब्द है दोस्तों, वो है mutual fund. आपने mutual fund का शब्द तो सुना होगा, हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग जानते भी होंगे उसके बारे में। तो दोस्तों mutual fund की अगर मैं बात करूं कि mutual fund क्या होता है, तो थोड़ा एग्जांपल समझिए कि मान ले मान लीजिए आपके पास एक टोकरी है, एक बास्केट है, ठीक है। अगर उस बास्केट में आप बहुत सारी कंपनियों के शेयर्स डाल दें, अब शेयर्स जो है एक ही प्रकार की कंपनियों के ना डालें, जैसे मान लीजिए एक कंपनी है जो फाइनेंस की है, एक बैंक की कंपनी है, एक जो है रिटेल रियल एस्टेट की कंपनी है, एक जो है किसी और सेक्टर की कंपनी है। तो अलग अलग सेक्टर्स की कंपनियों का के शेयर्स अगर आप एक ही बास्केट में डाल देते हैं तो वो पूरा बास्केट क्या कहलाता है, mutual fund कहलाता है। तो मतलब mutual fund अलग नहीं है, mutual fund भी शेयर ही है, mutual fund भी शेयर्स ही होते हैं, लेकिन वहाँ पे एक शेयर ना रख के हम बहुत सारे शेयर्स का एक ऐसे बास्केट बना देते हैं, एक झुंड बना देते हैं और उसी को हम बोल देते हैं कि ये mutual fund है। ये जो बास्केट दोस्तों बनता है, अब ये बास्केट आप भी बना सकते हैं, मैं भी बना सकता हूँ, एसबीआई बना सकता है, कोई भी व्यक्ति, कोई भी कंपनी ये बास्केट बना के मार्केट में बेच सकती है। इसलिए आपने देखा होगा कि हर बहुत सारे कंपनियों के शेयर mutual funds आते हैं, जैसे कैनरा के mutual funds आते हैं, कैनरा रुबेको के म्यूचुअल फंड्स हो गया, एसबीआई mutual funds हो गया, एचडीएफसी, मतलब जो भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उन सब ने इन सब इन सब शेयर्स का झुंड बनाया, बास्केट बनाया और अपना नाम टैग लगा के अब इनको बेचने लगी। अब दोस्तों बात यह है कि mutual funds तो ठीक है, mutual funds ये हो गए, लेकिन अब mutual fund हम कौन सी कंपनी का लें, मतलब एसबीआई का लें, कैनरा का लें, एचडीएफसी का लें, या फिर पराग पारेख का लें, कोटक का लें, किसका mutual fund लें। तो दोस्तों अब यहाँ बात आती है कि mutual fund कैसा परफॉर्म कर रहा है मार्केट में, वो कितना पुराना है, ठीक है, और उसको कौन जो है हैंडल कर रहा है, क्योंकि इसको हैंडल करने वाले छोटे मोटे लोग नहीं होते हैं, बहुत पढ़े लिखे लोग होते हैं, और उसका परफॉर्मेंस पिछले पाँच से छः साल में कैसा रहा है, तो ये सब देखते हुए आप एक mutual fund ले सकते हैं। दोस्तों बात करूँ mutual fund, अब लोगों को ये लगता है कि यार mutual fund भी बहुत प्रकार के होते हैं दोस्तों।
mutual fund पहले बात करूँ कि जो आप mutual fund पैसा लगाना चाहते हैं, अगर आपके पास थोड़ा सा ही पैसा है या फिर आप, आपके पास हर महीने पाँच हज़ार, तीन हज़ार आता है जो कि आप लगाना चाहते हैं, तो एक तो ये प्रकार हो गया। दूसरा, आपके पास अगर lumpsum पैसा आ गया है एक लाख, दो लाख रुपए और वो पूरा का पूरा आप mutual fund लगाना चाहते हैं, तो ये दूसरा प्रकार हो गया। तो अगर हम हर महीने थोड़ा थोड़ा लगाना चाहते हैं तो उसको हम SIP बोल देते हैं। है वो mutual fund ही, लेकिन नाम क्या पड़ गया, SIP, systematic investment plan. वही दूसरी तरफ अगर आपके पास एक lumpsum अमाउंट आया है एक लाख, दो लाख रुपए और पूरा का पूरा आप एक साथ अगर म्यूचुअल, mutual fund में लगाना चाहते हैं तो उसको lumpsum बोलते हैं। अब दोस्तों I hope आपको SIP और lumpsum में कंफ्यूजन नहीं होगा। ये वैसा ही है जैसे आरडी और एफडी होती है बैंकों में। आरडी हम कब करते हैं, जब हम एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार हमारे हर महीने आ रहे हैं और हम उसका एक investment कर दें बैंक में तो उसको आरडी बोल देते हैं, और अगर पूरा lumpsum आता है तो उसको हम एफडी बोल देते हैं। वैसे ही mutual fund में यहाँ पे lumpsum होता है और एक SIP होता है। अब दोस्तों बात करते हैं mutual fund की, तो mutual fund भी बहुत प्रकार के होते हैं। अब हमें कौन सा लेना चाहिए, mutual fund किस प्रकार का लेना चाहिए, तो पहले आपको बताता हूँ। mutual fund एक होता है हाइब्रिड mutual fund, या फिर इसके पहले देखें तो एक होता है इक्विटी mutual fund, दूसरा होता है डेट mutual fund और तीसरा होता है हाइब्रिड mutual fund, ठीक है, और चौथा एक प्रकार और है taxsaver mutual fund. तो अगर हम थोड़ा इसके बारे में बात करें तो अगर आप इक्विटी mutual fund लेते हैं, इक्विटी mutual fund मतलब उसमें जो सारा का सारा जो mutual fund का पैसा है वो mutual fund कंपनी कहाँ लगाएगी, वो लगाएगी बड़ी-बड़ी कंपनीज जो होती हैं उनके शेयर्स में लगाएगी। तो ये होता है इक्विटी। इक्विटी मतलब पूरा शेयर, शेयर मार्केट में जब पूरा पैसा लग जाए तो उसको इक्विटी कहते हैं, इक्विटी mutual fund. अब यहाँ पे क्या होता है कि रिस्क बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन जब रिटर्न मिलते हैं तो वो भी अच्छे खासे मिलते हैं, ठीक है। तो वही बात देखिए, ये तो जीवन का दस्तूर ही है कि आप जितना ज़्यादा रिस्क लेंगे उतना ज़्यादा returns मिलते हैं, लेकिन अगर नुकसान जब होगा तो उतना ही बड़ा नुकसान होता है। तो इक्विटी mutual fund ये हो गया। दूसरा है डेट mutual fund. तो जहाँ डेट वर्ड आ जाता है, डेट मतलब एफडी जैसा समझिए कि ऐसी में अगर आपने डेट mutual fund खरीदा है तो ये mutual fund कंपनियां कहाँ पैसा लगाएंगी, ये लगाएंगी बैंकों में पैसा लगाएंगी जहाँ सिक्योर्ड हो, जहाँ पे डूबने का खतरा ना हो। जैसे बैंकों के बॉन्ड्स आते हैं, उनके सर्टिफिकेट्स आते हैं, उनके बैंकों में एफडीज वगैरह जो होती है वहाँ भी लगा देते हैं ये लोग। तो ये बिल्कुल ये सिक्योर्ड टाइप का mutual fund होता है। तो लेकिन इसमें वही है दोस्तों, चूंकि यहाँ रिस्क कम है तो यहाँ पे आपको as compare to equity mutual fund आपको returns भी कम देखने को मिलेंगे। जैसे एफडी में होता है, एफडी में आप सिक्योर्ड रहते हैं, बैंक की एफडी जो होती है वहाँ पे आप सिक्योर्ड फील करते हैं तो आप रिटर्न भी आपको कम मिलता है। और यहाँ पे भी आप एफडी जैसा ही समझिए, एफडी जैसा ही है तो आपको रिटर्न भी कम मिलेगा, लेकिन एज़ कंपेयर टू बैंक हो सकता है थोड़ा सा ज़्यादा मिले, लेकिन इक्विटी mutual fund से आपको कम ही मिलेगा।
अब तीसरा जो प्रकार आता है वो आता है हाइब्रिड mutual fund. हाइब्रिड या बैलेंस्ड। हाइब्रिड mutual fund दोस्तों मतलब क्या होता है कि थोड़ा हिस्सा उस उसमें किसका रहेगा, इक्विटी का रहेगा, और थोड़ा हिस्सा रहेगा आपका डेट वाले का, मतलब दोनों का हिस्सा उसमें रहेगा। अब आप ये पूछेंगे कि यार ये हाइब्रिड mutual fund लेना चाहिए क्या, तो मेरे हिसाब से अगर आप यंग हैं, अगर आप ओल्ड नहीं हैं, आप यंग हैं और आप अभी एक mutual fund स्टार्ट करना चाहते हैं लेना, तो आप हाइब्रिड में लगाइए। हाइब्रिड में ये फ़ायदा रहेगा कि इक्विटी वाला जो पोर्शन है वो आपको अच्छा बूम देगा, ऊपर जाएगा, और जो डेट वाला पोर्शन है आपका वो आपको सिक्योर रखेगा। तो हाइब्रिड mutual fund भी एक अच्छा ऑप्शन है लेने का। फिर यहाँ पे अगर रिस्क की बात करूँ तो इक्विटी वाले से कम रिस्क है, लेकिन डेट वाले mutual fund से ज़्यादा रिस्क है। ये मिडिल वाला कहीं बैलेंस वाला फंड है, इसलिए ये इन दोनों के बीच में आता है। वैसे इसमें रिटर्न भी वैसे मिलेंगे, इक्विटी से रिटर्न आपको थोड़ा कम मिलेंगे, लेकिन डेट से आपको रिटर्न ज़्यादा मिलेंगे। तो हाइब्रिड mutual fund एक अच्छा ऑप्शन है। फिर इसके बाद एक आता है tax saver mutual fund. Tax saver mutual fund क्या होता है कि ये mutual fund में आप जो भी पैसा लगाते हैं, ये जो है आपका जो भी आपने इसमें पैसा लगाया वो आप इनकम tax में छूट पाने के लिए दिखा सकते हैं, ठीक है। तो आप ही बोलेंगे कि सर इसमें तो हम फिर सारा का सारा ही लगा देंगे, बढ़िया mutual fund में मिल गया और हमें tax में छूट भी मिल गई। नहीं दोस्तों, यहाँ पे क्या है, लॉक इन पीरियड होता है कि आप तीन साल तक जो भी पैसा आज डालेंगे वो तीन साल के बाद ही आप निकाल सकते हैं taxsaver mutual fund से। तो यहाँ पे लॉक इन पीरियड होता है, तो ये यहाँ थोड़ा डीमेरिट होता है, लेकिन returns भी इसमें अच्छे हैं, ठीक है। और इस taxsaver में बाइफर्केशन है कि taxsaver mutual fund में भी आप चाहे तो इक्विटी में पैसा लगा दें, चाहे तो डेट में पैसा लगा दें, चाहे तो बैलेंस में लगा दें, तो यहाँ भी थोड़ा सा बाइफर्केशन है, ठीक है। तो ये हो गया taxsaver mutual fund. उसके बाद एक mutual fund आता है जिसको बोलते हैं आपका liquid mutual fund. Liquid mutual fund मतलब ऐसा mutual fund आपने खरीद लिया है जो जिसमें आप पैसा आज डाल रहे हैं, लेकिन आप तीन से चार या पाँच महीने बाद आप जानते हैं पहले से कि आपको mutual fund से पैसा निकालना है, तो उसमें लिक्विड mutual fund अच्छा होता है। लिक्विड mutual fund बनाया इसलिए गया है कि आप टेम्प्रेरी बेसिस पे बस mutual fund में पैसा डालना चाहते हैं, फिर चार से पाँच या छः महीने बाद आप वो पैसा आप निकाल लेंगे, तो लिक्विड mutual fund यहाँ पे इस्तेमाल होता है, तो आप वो भी ले सकते हैं। अब दोस्तों बात करूँ कि जो mutual fund है उसके हमने दो प्रकार देखे, एक है SIP और एक है lumpsum. अब बात करें SIP की, तो जब भी आप कोई SIP खरीदने जाएंगे ऑनलाइन, अब देखिए यहाँ पे बहुत सारे आजकल ग्रो ऐप हो गया, बहुत सारे एप्लीकेशन आपको मिल जाएंगे जो कि जहाँ से आप mutual fund खरीद सकते हैं, SIP खरीद सकते हैं। और आप क्या बोलते हैं, जैसे एग्जांपल के लिए एक है कुबेरा ऐप हो गया, ठीक है, तो बहुत सारे एप्लीकेशन है। अब वहाँ पे आप कुछ किसी भी कंपनी का जब mutual fund ये SIP सर्च करेंगे, जैसे कैनरा रोबेको mutual fund हो गया। अब इसमें मान लीजिए आपने एक SIP देखी जिसमें Canara Robeco mutual fund regular growth regular growth लिखा है, ठीक है। और वहीं पे आपको एक SIP और दिखेगी जिसमें वो लिखा रहेगा Canara Robeco mutual fund direct growth. तो यहाँ रेगुलर और डायरेक्ट वर्ड इस्तेमाल होते हैं SIP में, तो वो क्या है? तो देखिए दोस्तों, रेगुलर अगर किसी SIP में रेगुलर लिखा हुआ है, रेगुलर वर्ड मतलब वो अगर आप वो लेते हैं, अगर आप वो खरीद रहे हैं, मतलब आप किसी न किसी एजेंट के थ्रू खरीद रहे हैं वो, समझिएगा बात को। रेगुलर वर्ड जहाँ भी जिस भी SIP में लिखा हुआ है मतलब वो किसी एजेंट के थ्रू ले रहे हैं, और जहाँ डायरेक्ट वर्ड लिखा हुआ है, डायरेक्ट मतलब आप वो डायरेक्ट ले रहे हैं। तब इसमें अंतर क्या होता है, अगर आप किसी एजेंट के थ्रू लेंगे, किसी ब्रोकर के थ्रू लेंगे रेगुलर वाला, तो उसमें साल भर में उसकी फ़ीस भी कुछ कटती है, ठीक है। आप मान लीजिए आप, आप जो भी mutual fund में पैसा डालेंगे उसमें से कुछ पॉइंट परसेंटेज आपका उस ब्रोकर को चला जाएगा, तो यहाँ पे एक्सपेंस थोड़ा आपका बढ़ जाएगा। तो मेरे हिसाब से आपको क्या करना चाहिए, आप थोड़ा यहाँ पे चला के दिखा सकते हैं। आप जो है किसी एजेंट से या किसी बैंक में जाके सबसे पहले mutual fund के बारे में पता करिए कि सर मुझे कौन सा mutual fund लेना चाहिए, आप अपनी रिक्वायरमेंट बताइए वहाँ पे, और जो बता दे कि आप ये वाला mutual fund ले लीजिए, ठीक है, तो आप वहाँ से ना लेके आप जो है डायरेक्ट ऑनलाइन परचेस करें और वही वाला डायरेक्ट जहाँ जिसमें डायरेक्ट लिखा हो आप वाला परचेस कर लें। तो डायरेक्ट होने से क्या होगा कि जो आपका ब्रोकरेज चार्ज लगने वाला था उससे आप बच जाएंगे। तो ये तरीका है खरीदने का कि mutual fund आप इस तरीके से खरीद सकते हैं। तो मेरा आपको यही बोलना है कि आप अगर आपको थोड़ा सा ब्रोकरेज चार्ज बचाना है तो आप डायरेक्ट जिसमें डायरेक्ट लिखा हो वही वाला mutual fund आप लें। दोस्तों अब बात करें कि आपके पास मान लीजिए SIP, आप, अब आप इसमें कंफ्यूज हैं कि आप SIP लें कि lumpsum डालें, तो यहाँ पे बता दूं मैं आपको कि आपको जनरली SIP चालू करनी चाहिए। SIP मतलब हर महीना एक पर्टिकुलर डेट पे आप कुछ अमाउंट जो है mutual fund में, जो भी आप mutual fund खरीदना चाहते हैं उसमें आप हर एक पर्टिकुलर अमाउंट डालें, तो उससे क्या है कंपाउंड इंटरेस्ट इसमें होता है, कंपाउंडिंग होती है उसकी। मतलब अगर आप पाँच से छः साल चला लेंगे तो हो सकता है वो पैसा आपका दो से ढाई गुना भी बढ़ जाए। और ऐसे बहुत सारे म्यूचुअल फंड्स आपको मार्केट में दिखेंगे जिन्होंने सात से आठ साल में ढाई से तीन गुना तक रिटर्न आपको दिया है। वहीं पे अगर lumpsum की बात करूं कि जैसे हम एफडी एक पूरी बना लेते हैं तो क्या हमें क्या lumpsum लेना चाहिए क्या mutual fund में, तो मेरे हिसाब से दोस्तों lumpsum के लिए आप क्या करें कि आप एक, एक, एक आता है डेट mutual fund, एक डेट mutual fund करके आता है, डेट mutual fund आप lumpsum में खरीद लें, ठीक है। lumpsum अगर पास कोई अमाउंट है तो आप डेट mutual fund पूरा का पूरा, मान लीजिए एक लाख रुपए आपके पास है तो आप डेट mutual fund खरीद लें। अब वो एक लाख का डेट mutual fund खरीदने के बाद आप क्या करें कि उसमें से हर महीना जितना भी आपको निकालना है, पाँच हज़ार दस हज़ार, उसमें से एक SIP लगा दीजिए, ठीक है, एक SIP लगा दीजिए। तो एग्जांपल के लिए आपने दस हज़ार की SIP लगा दी तो उस एक लाख में से हर महीना दस हज़ार रुपये आपकी SIP में जाना चालू हो जाएंगे। तो इससे फ़ायदा क्या होगा, कि डेट mutual fund है तो अगर मार्केट डाउन होता है तो आपका पैसा जो है ऑल ऑफ सडन डाउन भी नहीं होगा, क्योंकि डेट mutual fund है। मैंने बताया था आपको डेट mutual fund कौन सा होता है, जो कि mutual fund कंपनी ने किसी बैंक में या फिर किसी एफडी में या फिर किसी सिक्योर्ड चीज़ में लगाई है। तो अगर मार्केट डाउन भी होता है तो भी वो इतना ज़्यादा डाउन नहीं होगा, डेट mutual fund है। और दूसरा, वहीं से आपका पैसा जो है थोड़ा थोड़ा करके SIP में जा रहा है, तो आपको दोनों फ़ायदे मिल गए। तो मेरे हिसाब से ऐसा है कि अगर आपके पास lumpsum अमाउंट है तो आप इस तरीके का काम करें तो आपको और फ़ायदा होगा। आप कुछ वर्ड्स आप कुछ वर्ड्स जान लीजिए, जैसे एक होता है एग्जिट लोड, एक होता है short term capital gain tax, एक होता है long term capital gain tax. अब देखिए, सबसे पहले आप जानिए कि एग्जिट लोड क्या होता है। मान लीजिए आपने कोई mutual fund खरीदा या फिर mutual fund में कोई आपने SIP खरीदी, अब उस SIP को एक साल नहीं हुआ और आपने उसको तोड़ दिया, एक साल पहले आप उसको तोड़ना चाहते हैं किसी भी कारण की वजह से, तो अब उसमें क्या है कि company one percent exit load charge काट लेगी। तो ये बेसिकली चार्ज है, चार्ज है, आपने जितना ही पैसा डाला है उसका वन परसेंट कंपनी काट के आपको देगी। तो ध्यान रखें, जब भी कोई mutual fund ले तो ये ज़रूर सोचें कि उसमें उसमें ज़रूर देखें कि उसमें एग्जिट लोड कितना है। उसके बाद एक होता है short term capital gain tax. अगर मान लीजिए आपने एक साल एक साल पहले आपने कोई mutual fund तोड़ दिया, ठीक है, तो उसमें आपको जो भी फ़ायदा हुआ है, जो भी आपको प्लस आपको मुनाफा हुआ है, उसमें भी गवर्नमेंट tax लेगी, ठीक है। तो वो tax जो है short term capital gain tax कहलाता है, क्योंकि वो एक साल के अंदर का है। और अगर एक साल के ऊपर वो mutual fund हो गया है और फिर आप उसको तोड़ते हैं, तो जो भी आपको अगर उसमें कोई मुनाफा हुआ है तो उसमें कम गवर्नमेंट जो है आपसे tax लेगी, तो वो tax लगभग दस परसेंट होता है, तो वो long term capital gain tax कहलाता है। तो ये जो तीन वर्ड हैं ये आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों, इस तरीके से आपने देखा कि एफ डी, आर डी, ठीक है, और mutual fund, mutual fund में भी आपने देखा SIP और lumpsum, इनमें क्या-क्या अंतर है, आपको कौन सा लेना चाहिए, तो ये सब इसमें बातें थी। और मैं आपको यही बोलूँगा कि आप जितनी जल्दी से जल्दी हो सके एक अच्छा सा SIP सेलेक्ट करें, ठीक है, अपनी रिस्क कैपेसिटी के हिसाब से, और चालू करें। क्योंकि इसमें दोस्तों मैं बता दूं, आप एक साइट है mutual funds of India, mutual fund of India, आप उसमें जाइएगा, उसमें आपको पुराने से पुराने mutual fund का आपका पूरा का पूरा आपको डेटा मिल जाएगा कि वो उस mutual fund ने किस तरीके से परफॉर्म किया है। तो आप जब भी कोई mutual fund लें तो वो म्यूचुअल फंड ऑफ इंडिया में जाके उस mutual fund को सर्च करें और उसकी हिस्ट्री चेक करें कि उसने किस तरीके का परफॉर्मेंस पास्ट में दिया है, और उसके बाद ही आप mutual fund लें, ठीक है। आप जो है उसके returns के बारे में सर्च करें, short term returns, long term, long term returns कैसे थे, उसके टैक्सेस के बारे में थोड़ा सर्च करें, उसके बाद ही आप कोई SIP लें या lumpsum में लें। यही मेरी आपको राय रहेगी। और जितनी जल्दी से जल्दी हो सके उतनी जल्दी से जल्दी आप एक SIP चालू करिए, क्योंकि अगर आपने एक पाँच हज़ार की भी SIP महीने में चालू कर दी तो आठ से दस साल में वो आपको तीन से चार गुना भी दे सकता है, जो कि एफडी बैंक की एफडी और आरडी में संभव नहीं है। समझिए इस बात को, कंपाउंडिंग यहाँ बहुत ज़बरदस्त होती है। ठीक है, तो आई होप ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी, थोड़ा सा आपको इसमें क्लैरिटी मिली होगी कि ये सब चीज़ें क्या होती हैं। तो चलिए फिर से इस ऐसी वीडियो के साथ मैं आपसे वापस मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।